आप सभी का Deeps Kitchen में स्वागत है। सर्दियों में ठंडे ठंडे मौसम में खाइए दाना मटर के पराठे। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न करते हुए शुरू करते हैं अब बनाना। यहाँ पर मैंने लिया है दो छोटे चम्मच मैंने लिया है रिफाइंड ऑयल और साथ ही मैंने यहाँ पे डाला है जीरा। जीरा मैंने डाला है आधा छोटा चम्मच के करीब। हींग डाली है एक चौथाई चम्मच। इन सबको मैं अच्छे से चटका लूँगी और चटकाने के बाद ये देखिए कितने अच्छे से ये चटक रहे हैं। और चटकाने के बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी एक चम्मच भर के लाल मिर्च, एक चम्मच भर के हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक जाएगा। सभी मसाले मैंने छोटे चम्मच से लिए हैं, इनको मैं अच्छे से भून लूँगी। यहाँ पे मैंने मटर ली है। मटर लगभग एक किलो के करीब है। अगर आप मटर के पराठे बना रहे हैं तो उसमें थोड़ी सी मटर ज़्यादा अगर उसमें रहेगी तो ज़्यादा अच्छा स्वाद आता है पराठों में बन करके। ये देखिए, यहाँ पे मैंने लगभग एक किलो के करीब मटर ले ली है और उसको मैंने अच्छे से मसालों के अंदर मैं लगातार चलाते हुए इसको मसालों में भून लूँगी। इसको लगातार दो से तीन मिनट तक हम भून लेंगे, जिससे कि हमारी जो मटर है अच्छे से मसाले में भुन जाएँ। और उसके बाद यहाँ पर मैं डालूँगी पानी। पानी लगभग मैं यहाँ पे एक गिलास के करीब डाल रही हूँ। एक गिलास मैं इसलिए पानी डाल रही हूँ जिससे कि जो मेरी मटर है वो कच्ची हैं अभी और मैं इसी पानी में इनको बॉईल करूँगी। जब हम इसको बनाएंगे तो बनाते बनाते इसका जो पानी है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और हमारी जो मटर होगी वो अच्छे से बॉईल हो जाएगी। तो इस तरह से मैं एक बार और इसको थोड़ी देर चला लूँगी। ये देखिए, मैं इसको एक से दो मिनट और चला लूँगी यहाँ पे अच्छे से, जिससे कि जो मसाले हैं वो सभी अच्छे से मिक्स हो जाएंगे मटर के अंदर। यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से भून लिया है और अब मैं इसको मसालों को ढक करके मटर के साथ भून लूँगी और हमारी जो मटर है वो बहुत अच्छी बन करके आ जाएगी, बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहेगी। अब यहाँ देखिए, मैं यहाँ पे डाल रही हूँ लाल मिर्च। ये लाल मिर्च जो है वो कलर के लिए है, इसको भी मैं साथ ही में मिक्स कर दूँगी, जिससे कि जब हमारी मटर बन के तैयार होगी तो उसका जो कलर होगा, जो दिखने में उसकी रंगत आएगी वो बहुत ही अच्छी आएगी। ये देखिए, मैंने इसको ढक करके 10 से 15 मिनट स्लो फ्लेम पर पका लिया है और हमारी जो मटर है वो बिल्कुल कच्ची नहीं है। अब यहाँ जो मटर है वो बन कर के तैयार हो गई है। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से ये जो हमारी मटर है वो बिल्कुल रेडी हो गई है बन कर के।
ये देखिए, ये हमारी मटर जो है वो बनके बिल्कुल तैयार हो गई है, बिल्कुल पक गई है मटर हमारी। दाना दाना मटर जो है अच्छे से पक कर के तैयार हो गई है। बस अब हमें एक दो मिनट और यहाँ पे इसे चला लेना है, जिससे कि जो मसाले हैं वो अच्छे से मटर के अंदर जो है वो चले जाएंगे और मटर में लिपटमा बन जाएगी बिल्कुल। ये देखिए किस तरह से ये तैयार हो गई है बन करके। हमने एक बार इसे और अच्छे से चेक कर लिया है। इसको थोड़ा सा इसलिए चलाना पड़ रहा है जिससे कि जो मसाले हैं वो अच्छे से मटर के अंदर मिक्स हो जाएं। मैं एक बार और चेक कर लेती हूँ, हमारी बिल्कुल मटर तैयार हो गई है। मैं इसलिए एक दो बार इसे चेक कर रही हूँ क्योंकि हम जो बना रहे हैं मटर वो बिल्कुल मैश करके नहीं बना रहे हैं, बिल्कुल हम साबुत बना रहे हैं। मसाले हमारे काफ़ी अच्छे से हो गए हैं। अब यहाँ पर मैं एक चम्मच के करीब, एक छोटा चम्मच के करीब यहाँ पे मैं डालूँगी चीनी। हाँ जी, चीनी इसमें ज़रूरी डालें जिससे कि जो हमारा फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा बन कर के आएगा। साथ ही यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच के करीब काली मिर्ची पिसी हुई और साथ ही मैंने डाला है यहाँ पे एक छोटा चम्मच चाट मसाला। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक इसमें एक बार चेक कर लीजिए, अगर आपको नमक थोड़ा कम लग रहा है चीनी डालने के बाद तो आप इसमें थोड़ा सा नमक और डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे जो मसाले हैं वो सभी बन कर के तैयार हो गए हैं। अब इनको हम थोड़ी देर के लिए भाप में, स्टीम में हम इसे पकने देंगे। तो हम इसको बंद कर देंगे और बंद करने के बाद कम से कम पंद्रह से बीस मिनट इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि ये देखिए कितने अच्छे जो हैं मटर में मसाले जो हैं वो लग गए हैं। कितने अच्छे से एक एक मटर में मसाला जो है वो लिपटमा हो गया है। अब चलते हैं यहाँ पे हम पराठे बनाने के लिए। मैंने यहाँ पे आटा ले लिया है, आटा को बेल लिया है। पराठे के लिए हम थोड़ा सा टाइट आटा रखेंगे। यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच के करीब लगाया है घी। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने देसी घी डाला है एक छोटा चम्मच। आपको जो तेल पसंद आता है आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी रंगत आई है बन कर के मटरों की। बहुत प्यारे, बहुत अच्छे मटर बन कर के आए हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम जो मटर है उसको हमने जो पेड़े को बेला है, रोटी बनाई है बेल करके, उसके ऊपर हम इसे स्प्रेड कर लेंगे। यहाँ पे हम जो है साबुत मटर की बना रहे हैं पराठी। आप चाहें तो आप इसको मैश करके भी बना सकते हैं, लेकिन आज हम यहाँ पे साबुत मटर की पराठी बना रहे हैं। ये देखिए इसको हम किस तरह से पूरा आधे पराठी जो है उसको कवर कर देंगे। यहाँ पे इस तरह से हम इसे पैक कर देंगे, पूरा कवर कर लेंगे।
थोड़ा सा हम इसे प्रेस भी कर देंगे जिससे ये अच्छे से बन जाएगा। बनते हुए हमारा बहुत ही सही और अच्छा बन के आएगा। यहाँ देखिए पैन ले लिया है, पैन में हमने डाल दिया है देसी घी एक छोटा चम्मच। और अब मैंने जो यहाँ पे पराठी बेली थी उसको मैंने इसको पैन के ऊपर रख दिया है। और हम यहाँ पे शुरू में हम इसकी जो फ्लेम है थोड़ी सी स्लो रखेंगे। स्लो फ्लेम पर हम इसे बना लेंगे। अब हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए सही बन रहा है बिल्कुल यहाँ पे। इस तरह से हम इसको दोनों तरफ से बनाते रहेंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे घी और डाल दिया है, एक चम्मच के करीब, छोटे चम्मच से ही मैं डाल रही हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा घी मैंने और डाल दिया है। अब मैं इसको दूसरी तरफ से भी पलट के सेक लूँगी। यहाँ पे अभी मैंने फ्लेम स्लो ही रखी है। अब मैंने थोड़ी सी फ्लेम जो है हाई कर दी है, मीडियम टू हाई फ्लेम कर दी है। और दोनों तरफ जो है देसी घी डाल करके मैं इसको दोनों तरफ से अच्छे से सेंक लूँगी। अब इसको मैं दूसरी तरफ भी टर्न कर दूँगी। ये देखिए कितना अच्छा क्रिस्पी करारा बन कर के आया है हमारा पराठा। और पराठा जो है थोड़ा क्रिस्पी करारा बन के आए तो उसका स्वाद, उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए किस तरह से मैं थोड़ा थोड़ा जो घी है वो हर तरफ, चारों तरफ डाल डाल के और पराठे को हर तरफ से मैं सेक रही हूँ, जिससे कि हमारा जो पराठा है वो हर तरफ से बन के तैयार हो जाए। हमारा पराठा जो है रेडी हो गया है बनकर। अब मैंने यहाँ से इसको बीच में से काट दिया है। आप चाहें तो ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा बीच में काट रही हूँ जिससे कि मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से ये रेडी होगा बन करके। ये देखिए मैंने पराठे जो है उसे सर्व करने के लिए प्लेट में लगा दिया है। हमारा पराठा जो है बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। आप देखेंगे तो यहाँ पे मटर जो है वो किस तरह से आपको नज़र आ रही होगी।
मैं आपको पराठा खोल के दिखाती हूँ कि किस तरह से ये नज़र आ रही है। ये देखिए, आप अगर इसे देखेंगे तो ये पूरा ही अच्छे से स्टफ़ किया हुआ पराठा है।
पराठे को एंजॉय करिए और मुझे सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye.